दुनिया में कई तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, जिनमें से कुछ तो बेहद ही खूबसूरत होते हैं तो वहीं कुछ काफी ज्यादा विचित्र। इन पेड़ों को देखकर ऐसा लगता है कि यह किसी दूसरी दुनिया से आए हैं। आज हम जानेंगे इन्हीं में से कुछ सबसे अजीबो गरीब पेड़ों के बारे में, जिनके बारे में आपको शायद ही पता होगा। यह अजीबो गरीब पेड़ अपने अंदर इतने ज्यादा रहस्य छुपाए हुए हैं कि लोग जानकर हैरान हो जाते हैं। यह पेड़ दुनिया के अलग अलग देशों में पाए जाते हैं, लेकिन फिर भी लोग इन्हें देखने के लिए वहाँ पर जाते हैं। तो चलिए जानते हैं इन्हीं में से 5 सबसे अजीबो गरीब पेड़ों के बारे में। और लास्ट वाला तो आपको सच में हैरान कर देगा, क्योंकि इस पेड़ को काटने पर इसमें से खून निकलता है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। Number 1, baobab tree. इसे अलग अलग देशों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसे उल्टा पेड़ के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसे देखने पर ऐसा लगता है कि इसका तना नीचे और जड़ ऊपर है। इस पेड़ के ऊपर सिर्फ 6 महीनों तक ही पत्तियां होती है, इसके बाद यह पूरे साल ऐसे ही रहता है। यह पेड़ अंदर से खोखला होता है, जिस वजह से इसके अंदर 30,000 से 1,20,000 लीटर तक पानी हो सकता है। यह इसके साइज पर निर्भर करता है। आमतौर पर यह 30 मीटर लंबा और 11 मीटर चौड़ा होता है। यह पेड़ ज्यादातर अफ्रीकाई देशों में ही पाया जाता है। इसकी संख्या सबसे ज्यादा मेडागास्कर में है। यह पेड़ वहाँ के लोगों के लिए वरदान से कम नहीं है, क्योंकि सूखा पड़ने पर लोग इसी के पानी का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही इसकी लकड़ी रेशेदार होती है, जिस वजह से इसका इस्तेमाल कागज, रस्सी, कपड़े सहित कई और भी चीजों को बनाने में किया जाता है। Number 2, great sekuya tree. यह पेड़ पृथ्वी पर मौजूद दुनिया का सबसे बड़ा पेड़ है, जो कि अमेरिका में पाया जाता है। दानों की तरह दिखने वाला यह अजीब सा पेड़, जिसकी लंबाई करीब 220 से 275 फीट तक हो सकती है। और बात करें इसकी गोलाई की, तो इसकी गोलाई करीब 30 फुट तक होती है। वैसे तो इसकी लकड़ी काफी ज्यादा हल्की होती है, लेकिन फिर भी इसका वजन 12 लाख किलोग्राम तक होता है। इसकी लकड़ी हल्की होने की वजह से यह भंगुर होती है, जो आसानी से टूट जाती है, इसलिए इसका इस्तेमाल माचिस बनाने में किया जाता है। इसके साथ ही यह पेड़ पृथ्वी पर मौजूद सबसे ज्यादा दिनों तक जीने वाला पेड़ है। इसकी उम्र करीब 2300 से 2700 साल तक होती है। Number 3, gabuti caba. आमतौर पर फल पेड़ की टहनियों पर लगते हैं, लेकिन दक्षिणी अमेरिका में एक ऐसा पेड़ पाया जाता है जिसका फल टहनियों पर नहीं बल्कि पेड़ के तनों पर लगता है। अजीब सा दिखने वाला यह पेड़ एक अंगूर की प्रजाति का पेड़ है। इस पेड़ के तने पर फल लगने के बाद यह किसी दानों की तरह लगता है और अगर कोई इंसान इसे अचानक से देख ले तो वह जरूर डर जाएगा। लेकिन यह फल काफी मीठा और स्वादिष्ट होता है, जिस वजह से इस फल को ब्राजील, अर्जेंटीना, पेरू और बोलीविया जैसे देशों में बड़े ही चाव से खाया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल वाइन और जैम बनाने में भी किया जाता है। इसके अलावा वहाँ के लोग इस फल को सुखाकर उसका पाउडर बना लेते हैं, जिसके सेवन से कब्ज जैसी बीमारियां दूर हो जाती है। यह पेड़ भले ही दानों की तरह दिखाई देता है, लेकिन यह पेड़ वहाँ के लोगों के लिए वरदान से कम नहीं है। Number 4, botal tree. Australia में पाए जाने वाले इस अजीब से पेड़ को botal tree के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसकी बनावट बिल्कुल बोतल जैसी होती है। यह पेड़ ऑस्ट्रेलिया की तपती गर्मी में भी आसानी से सर्वाइव कर लेता है, क्योंकि यह अपने अंदर पानी स्टोर करके रखता है। यह पेड़ करीब 30 से 60 फीट तक बड़ा और 25 फीट तक मोटा हो सकता है। इस पेड़ को जहरीला भी माना जाता है। कहते हैं कि पुराने समय में शिकारी इस पेड़ से निकलने वाले रस को अपने तीर पर लगाकर शिकार करते थे, लेकिन यह पेड़ सच में जहरीला है या फिर नहीं, यह कोई नहीं जानता, क्योंकि यह पेड़ ऑस्ट्रेलिया के लगभग सभी हिस्सों में देखने को मिलता है। अगर यह सच में जहरीला होता तो इसे लोग नष्ट कर देते और यह सिर्फ जंगलों में ही देखने को मिलता। वैसे आपको क्या लगता है, यह जहरीला है या फिर नहीं, comment में जरूर बताएं। Number 5, dregon blood tree. अजीब सा दिखने वाला यह पेड़ यमन देश के सोकोत्रा द्वीप पर पाया जाता है। इस अजीबोगरीब पेड़ की वजह से इस द्वीप को एलियन द्वीप के नाम से जाना जाता है। यह पेड़ सच में अजीब है, क्योंकि जहाँ पर सभी पेड़ों को उगने के लिए पानी की आवश्यकता होती है, वहीं यह पेड़ पानी के अभाव में भी आसानी से उग जाता है।
यह पेड़ करीब 30 से 50 फीट तक बड़ा हो सकता है और इसकी उम्र करीब 600 साल तक होती है। इसके साथ ही इस पेड़ की खास बात तो यह है कि इसे काटने पर इसमें से खून निकलता है, जिसे देखने के लिए यहाँ पर लोग दूर दूर से आते हैं। दरअसल यह खून नहीं होता है, यह खून की तरह दिखने वाला एक पदार्थ होता है जो इस पेड़ से निकलता है। यह पदार्थ इतना ज्यादा गाढ़ा होता है कि इसका इस्तेमाल लोग किसी वस्तु को रंगने में करते हैं। साथ ही इस पेड़ की अजीबोगरीब बनावट दुनिया भर में प्रसिद्ध है, जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करती है।